Everyone, welcome back to this channel. Finally finally guys, C B S E ने एक स्टेप स्टूडेंट के हित में लिया है। वो क्या लिया है? उनके हिसाब से उनके हिसाब से उन्होंने thirty percent syllabus class nine to twelfth every student का कम कर दिया है, बोझ बच्चों का थोड़ा कम कर दिया है ड्यू टू कोरोना पेंडेमिक। क्या सचमुच में थर्टी परसेंट सिलेबस कम हुआ है? सही में? चलो फिर इस वीडियो के माध्यम से देखेंगे हम लोग कि क्या क्या चेंजेस आए हैं गाइस, क्या क्या सिलेबस में चेंजेस आए हैं, कौन कौन से topics डिलीट हुए हैं। थोड़ा सा तो मैंने आप लोगों के लिए लिख कर रखा है, बाकी बहुत सारी बातें इस वीडियो में करेंगे। हेडिंग क्या रहेगी? C B S E syllabus reduced by thirty percent और रियली के बाद एक मेरी तरफ से क्वेश्चन मार्क। देखते हैं इस वीडियो में क्या क्या डिस्कस होने वाला है, पहले ये समझते हैं। इस वीडियो में हम लोग देखेंगे कि कौन कौन से topics डिलीट हुए हैं, चैप्टर वाइज देखेंगे कि ये टॉपिक पर्टिकुलर चले गए हैं, उन topics के डिलीट होने से स्टूडेंट पर क्या इंपैक्ट पड़ेगा वो देखते हैं। स्टूडेंट पर इंपैक्ट पड़ना इन the sense कि कल को अगर स्टूडेंट आपका कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन देता है तो उसको कितना फर्क पड़ने वाला है। तीसरी चीज देखेंगे कि बोर्ड एग्जामिनेशन के टफनेस लेवल पर क्या फर्क पड़ता है इन कुछ पर्टिकुलर topics के डिलीट होने से। ठीक है गाइस, ये सब चीजें देखेंगे। फोर्थ चीज देखेंगे कि ये क्या सच में थर्टी परसेंट डिलीशन है या फिर cbse ने कुछ झोल कर लिया। तो इस वीडियो में गाइस कंप्लीट डिटेल्ड एनालिसिस करेंगे। आपको मेरा सजेशन रहेगा कि आप इस वीडियो को पूरा देखना, आपके बोर्ड्स के लिए बहुत हेल्पफुल रहने वाली है वीडियो, because इस वीडियो में मैं कुछ कोर डिटेल्ड एनालिसिस करूंगा। शायद अभी तक कोई भी वीडियो में ऐसा एनालिसिस नहीं किया गया होगा, सबने आपको सिलेबस वगैरह बताया होगा। हम लोग इसको थोड़ा एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से एनालाइज करेंगे कि हमारे लिए पर्सनल बेनिफिट क्या हुआ है। चलो सिलेबस रिड्यूस हो गया हो गया, ये टॉपिक उड़ गए उड़ गए, अब भैया बताओ कि बोर्ड्स में अब भी सौ का टारगेट है, क्या करना है क्या नहीं करना। तो चलिए फिर बात करते हैं धीरे धीरे इस वीडियो में। दोनों ही क्लास इलेवेंथ और ट्वेल्थ की बात की जाएगी इस वीडियो में। वीडियो को पूरा देखना और अगर आप इस चैनल पर फर्स्ट टाइम आएगा इस तो हाँ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर कर जाना। Let's start. Guys सबसे पहले class twelfth की बात करने जा रहा हूं मैं। class twelfth के पहले जिक्र करते हैं कि कौन कौन से topics उड़ गए हैं आपके सिलेबस से और इनका क्या इंपैक्ट है क्या नहीं, सारी बातें डिटेल में करते हैं। फिलहाल मैंने बुक वन के सारे topics ऑलरेडी आप लोगों के लिए मेंशन करके रखे हैं ताकि हम इन पर बात कर सकें, वरना लिखने लिखने में ही भाई वीडियो निकल जाती पूरी की पूरी। काम की बात करनी है, एक भी मिनट वेस्ट नहीं करना आप लोगों का, इसलिए पहले ही लिख कर रखा है। तो पहली चीज क्लास ट्वेल्थ चैप्टर वन पर आते हैं। क्या नाम है भाई चैप्टर का? Relations and functions. इसमें से इन्होंने पता है क्या उड़ा दिया है? पता है आप लोगों को?
कॉम्पोजिट फंक्शंस पूरा साफ, इनवर्स ऑफ अ फंक्शन पूरा साफ। भाई मेरे को ये बताओ कि अब इस चैप्टर में बचा क्या है फंक्शंस के नाम पर। आप लोगों ने देखा होगा क्लास ट्वेल्थ के जो रिलेशंस एंड फंक्शंस है उसमें क्या क्या दिए गए हैं टॉपिक। सबसे पहले रिलेशंस का टॉपिक दिया गया है, चलो रिलेशंस को छोड़ दो, उसकी बात नहीं करते, वो तो पूरा पूरा अवेलेबल है। फंक्शंस में क्या टॉपिक्स थे? One one, onto, inverse और कॉम्पोजिट फंक्शन, चार ही टॉपिक थे, उसमें से दोनों साफ कर दिए। चलो जी साफ कर दिए, अच्छी बात है, बच्चों के हित में करे, हमें बहुत अच्छा लगा। लेकिन मेरे को एक बात बता दें, वो जिन्होंने ये सोचकर साफ किए कि आप लोगों ने इनवर्स ऑफ अ फंक्शन तो हटा दिया, लेकिन गाइज आप लोग खुद सोचो कि जब one one and onto function syllabus में है, क्या जब हम वन वन फंक्शन निकालते हैं या प्रूव करते हैं कि that this particular function is one one function, क्या हम लोग इनवर्स वहीं पर सॉल्व नहीं कर लेते? क्या हम वहीं पर इनवर्स ऑलरेडी, चाहे वो रफ में करते हैं, हम जब भी हम ऑन टू फंक्शन प्रूव करते हैं तो इनवर्स ऑफ अ फंक्शन तो खुद बे खुद हम निकाल लेते हैं ना। जब f x equals to y दिखाते हैं तो x की वैल्यू डालते हैं ना y की टर्म्स में, वो इनवर्स ही तो होता है, वो इनवर्स कैलकुलेशन ही तो है, एक लाइन ही तो बच जाती है वन वन और ऑन टू के बाद इनवर्स के लिए। लेकिन इनवर्स हट गया, लेकिन वन वन और ऑन टू है, यानी कि इनवर्स फंक्शन हटने से भी नहीं हटा, इनवर्स फंक्शन हटकर भी नहीं हटा, प्रोसीजर बस नाम हट गया है। इनवर्स ऑफ अ फंक्शन नहीं पूछेगा कि इनवर्स निकालो, लेकिन अगर उसने वन वन और ऑन टू निकालना पूछ दिया तो जैसे इनवर्स निकालते हैं वैसे ही ऑन टू प्रूव होता है। बस इनवर्स का जो काम होता है वो फेयर में होता है, ऑन टू का रफ में होता है। तो यहां पर एक थोड़ा सा मेरे को डाउटफुल लगी ये चीज कि इनवर्स ऑफ अ फंक्शन हटा या नहीं हटा, कुछ पता नहीं चल रहा है। कहने को तो हट गया है लेकिन बच्चों के सर पर रहेगा because procedure same होता है। कॉम्पोजिट फंक्शंस हट गया, कॉम्पोजिट फंक्शंस हट गया। यार मेरे को एक बात बताओ, एक बात बताओ, चलो मैं आपसे थोड़ी देर में पूछूंगा, अभी छोड़ देते हैं भाई फिलहाल के लिए कॉम्पोजिट फंक्शंस हट गया, तो आपके पास बचता क्या है रिलेशन फंक्शन में? बेसिकली सही मायने में बात करूं तो पता है क्या बचता है? ओनली रिलेशंस। फंक्शंस के नाम पे one one and onto के बेसिक बेसिक से क्वेश्चंस। तो अब इस पर्टिकुलर चीज के डिलीट होने से क्या फर्क पड़ेगा एग्जामिनेशन में, बोर्ड एग्जाम में? अब पता क्या बात है, रिलेशंस एंड फंक्शंस कितने मार्क्स का चैप्टर है? अप्रोक्सीमेटली सेवन एट मार्क्स का। सेवन एट मार्क्स का चैप्टर होने का मतलब है कि अगर रिलेशंस एंड फंक्शंस से सिक्स मार्क्स का क्वेश्चन आता है तो वो निर्धारित हो चुका है अकॉर्डिंग टू my analysis, वो किस टॉपिक से आने वाला है, आपको सिक्स मार्क्स में पूछे जाने वाला है कि prove this particular function is an equivalence oh sorry function नहीं, prove that this particular relation is an equivalence relation. Simple सी बात है, सिक्स मार्क्स का वजन अब रखने वाला कोई टॉपिक बचा है तो वो दो ही टॉपिक थे, या तो इनवर्स ऑफ अ फंक्शन या फिर रिलेशंस में equivalence. Inverse of a function इन लोगों ने हटा दिया, अगर ये हट गया तो बचा क्या? यानी कि ये डिलीट होते ही एक चीज क्लियर हो रही है कि इक्विवेलेंस रिलेशन प्रूव करने के लिए सिक्स मार्क्स में आने की जो प्रोबेबिलिटी है वो बढ़ चुकी है। तो आप लोग अपने पास कोई पैड वगैरह या फिर कोई नोटबुक वगैरह हाथ में रखें, जैसे भी नोट करते रहें। तो इसका मतलब क्या है कि इक्विवेलेंस ऑफ रिलेशन पर अब आपको ज्यादा ध्यान देना है, यानी कि इक्विवेलेंस ऑफ रिलेशन के क्वेश्चंस ज्यादा प्रैक्टिस करने हैं, चांसेस बढ़ चुके हैं इस पर्टिकुलर टॉपिक के डिलीट होने से। दो मैंने आपको दिखाई दिया कि ये डिलीट होकर भी एग्जिस्ट कर रहा है। वन टू फंक्शन जब आप प्रूव करेंगे तो इनवर्स आप रफ में निकालेंगे, खुद आप देख लेना, एक्स को वाई रख के जब आप चेंज करते हैं, ठीक है। जो समझ रहे होंगे, जिन्होंने मेरे से पढ़ा होगा वो समझ रहे होंगे गाइस। चलो कॉम्पोजिट फंक्शन की अभी बात करते हैं, फिलहाल के लिए इसको छोड़ देते हैं। अगली चीज पर आते हैं गाइस। अगली चीज इन्होंने क्या रिमूव करी है, इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन चैप्टर का नाम, ग्राफ्स हटा दिए। अच्छा, पूछते कब थे भाई तुम पेपर में? आप लोग पिछले पांच सालों के अगर आप पेपर देखोगे तो ग्राफ्स के क्वेश्चन नेग्लिजिबल पूछे गए हैं। जब मैंने पढ़ाया था तब भी मैंने बोला था कि ग्राफ्स के क्वेश्चन नेग्लिजिबल आते हैं। ग्राफ्स के क्वेश्चन नेग्लिजिबल आने का मतलब जो चीज पूछते ही नहीं थे उसको हटा दो। हम तो वैसे भी कम ही पूछते हैं, इसको कोई ज्यादा पूछा तो जाता नहीं है ये टॉपिक बोर्ड्स में, तो ठीक है हटा दो नाम के लिए, थर्टी परसेंट भी तो पूरा करना है। देखो आप कहां पर पंगे हो रहे हैं आप लोगों के साथ। ये लग रहा है आप लोगों को कि थर्टी परसेंट है, बट मेरे को फील नहीं हुआ थर्टी परसेंट। दूसरी चीज इन्होंने क्या हटा दी, elementary properties of inverse trigonometric functions. Elementary properties का मतलब समझ रहे हैं गाइस आप? एलिमेंट्री प्रॉपर्टीज का मतलब समझ रहे हैं आप क्या? जितने भी फॉर्मूलाज थे ना इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस के, सब उड़ा दिए, सब। बचा क्या इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन में? क्या होता है इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन, उसकी डोमेन क्या होती है, उसकी रेंज क्या होती है, और अगर आपको जो फर्स्ट एक्सरसाइज है ना प्रिंसिपल वैल्यू ब्रांच के एंगल निकालने वाली, वो बस वहां तक का सिलेबस इन्होंने कर दिया है। यानी कि इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन में कोई प्रॉपर्टी यानी कि फॉर्मूला के नाम पर कुछ छोड़ा ही नहीं। तो यार मतलब इस चैप्टर में क्या पढ़ोगे आप? बस domain, range, what is inverse trigonometric function. Graph हटाते ना हटाते पेपर में तो बहुत कम पूछा जाता है, मैंने आपको बताया था लेस इंपॉर्टेंट है ग्राफ, बहुत कम पूछता है cbse. हटा दिया, चलो ठीक है भाई लिस्ट में भर दिया। इनवर्स हटा दिया, लेकिन ऑन टू में तो सॉल्व करना सीखना ही पड़ेगा बच्चे को, चलो हटा दो, लिस्ट में भर दो। एलिमेंट्री प्रॉपर्टीज, भाई इनवर्स में सीखोगे क्या जब प्रॉपर्टीज ही नहीं होंगी? समझ रहे हैं आप लोग? असल में आपका टारगेट सिर्फ ट्वेल्थ बोर्ड में स्कोर नहीं करना है यार, आपको आगे कॉम्पिटिटिव भी देना है। मैं उस पर्सपेक्टिव से बात कर रहा हूं कि सिर्फ वही topics डिलीट होने चाहिए यार जो लेस इंपॉर्टेंस रखते हो फर्दर लाइफ में भी बच्चे की। अब एलिमेंट्री प्रॉपर्टीज हटा दी गई हैं, चलो कोई बात नहीं, हटा दी। अगर मैं बोर्ड वाइज बात करूं तो इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस के लिए और रिलेशंस एंड फंक्शंस के लिए अच्छी बात क्या हुई कि रिलेशंस एंड फंक्शंस से आपको एक चीज की प्रोबेबिलिटी बढ़ गई कि रिलेशन से क्वेश्चन आने की अब जो प्रोबेबिलिटी है वो हाई है, यानी कि आप रिलेशंस पर थोड़ी ज्यादा मेहनत बनाकर रखें, मेरी पहली टिप।
दूसरी चीज, इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन से छोटा क्वेश्चन आएगा, वन या टू मार्क्स का जो भी आता है, वन टू या फोर मार्क्स में, और पूछा क्या जाएगा, सिंपली आपको पूछी जाएगी प्रिंसिपल वैल्यू ब्रांच, और कुछ तो बचता ही नहीं है पूछने को अगर पूछा जाएगा I T F में से, because properties हट गई तो क्वेश्चंस हट गए सारे सॉल्व करने वाले, और ग्राफ्स तो बहुत कम पूछे ही जाते थे। ठीक है भाई, हटा लिया तुमने, कोई बात नहीं। चलो इन दोनों की तो बात हो गई, दोबारा करूंगा इनकी बात अभी, रुको जरा। मैट्रिसेस एंड डिटर्मिनेंट्स, हमारा थर्ड और फोर्थ चैप्टर। पहली चीज इन्होंने क्या हटाई, A B equals to zero form की जो मैट्रिसेस होती थी उस तरह के क्वेश्चंस हटा दिए। भाई A B equals to zero matrices के होने ना होने से हमें क्या फर्क पड़ा, हमको क्या फर्क पड़ा? A B equals to zero form की मैट्रिसेस हट गई, क्या इसको हटाने से कोई ऐसा एस्पेक्ट है जो बच्चे का सीखने से रह जाएगा? इसमें सीखने को था ही क्या, आपको जनरल रूल्स पढ़ाए थे, अगर इस तरह के आए तो ये भी वही उन्हीं रूल से सॉल्व होनी थी, सॉल्व कर लो, सही बात है। तो A B equals to zero हटाने में मेरे को कोई खास दमदार बात नहीं लगी। हाँ, ये टॉपिक दमदार हटा दिया इन्होंने, एलिमेंट्री रो कॉलम ट्रांसफॉर्मेशन, और मैं ये बच्चों के लिए प्लस पॉइंट मानूंगा कि ये टॉपिक हटना बच्चों के लिए प्लस पॉइंट रहेगा, because ये टॉपिक यार थोड़ा सा कैलकुलेटिव है, थोड़ा सा इसमें कैलकुलेशन ज्यादा रहती है। एक ट्वेल्थ क्लास के बच्चे से बोर्ड में इसको सॉल्व करने में गलती करने की probability more than fifty percent रहती है। अक्सर आधे बच्चे ये क्वेश्चन अटेम्प्ट करते हैं तो कहीं ना कहीं गलती कर आते थे, कर आते हैं, लेकिन cbse ने इसको हटा दिया तो ये आपके लिए बहुत प्लस पॉइंट रहा है गाइस, फर्स्ट प्लस पॉइंट कि एलिमेंट्री रो कॉलम ट्रांसफॉर्मेशन का क्वेश्चन अब आपके बोर्ड में नहीं देखने को मिलेगा। आप इस पर्टिकुलर टॉपिक को, इस पर्टिकुलर टॉपिक से रिलेटेड एक्सरसाइज शायद थ्री पॉइंट फोर है, उसको आप छोड़ सकते हैं, और इसमें गलती ज्यादा होती थी और ये हट गया है तो आप लोगों के लिए फायदे की बात हो गई है, ध्यान रखना। ये बहुत अच्छी बात हुई कि ये हट गया, और इसका कोई ऐसा आगे जाकर ज़्यादा यूज भी नहीं आएगा। आइगन वैल्यूज में आता है, अगर आप फर्दर मैथमेटिक्स पढ़ेंगे बैचलर्स की या मास्टर्स की तो आइगन वैल्यू वगैरह निकालने आता है, डायगोनलाइजेशन। खैर उन सबको छोड़ो, वो तो तुम सीख लोगे, सीख ही लिया होगा वैसे तो यार आधे से ज़्यादा बच्चों ने तो, फिर भी पेपर में नहीं पूछा जा रहा है, बहुत अच्छी बात है आप लोगों के लिए। स्टूडेंट वाइज ये एक अच्छा डिसीजन है, एलिमेंट्री रो कॉलम ट्रांसफॉर्मेशन हट गया है तो उनकी अब मैट्रिसेस से स्कोर करने की प्रोबेबिलिटी भी बढ़ गई है, because इस टॉपिक से मार्क्स कटते थे। नेक्स्ट चीज क्या हटी है, proof of uniqueness of inverse. Proof of uniqueness of inverse देख लो लास्ट पांच साल के पेपर ना के बराबर पूछा गया है, मैंने तो नहीं देखा है पूछा हुआ, बहुत कम पूछा गया है। और आपको जब करवाया था तो बता दिया था कि कोई खास इंपॉर्टेंट नहीं है, बस एक नज़र मार लो, करके ज़रूर जाना है because syllabus में मेंशन है, लेकिन पूछा बहुत कम जाता है। जो चीज़ पूछी नहीं जाती है उठाकर लिख दो डिलीटेड में, क्या फ़र्क पड़ता है। हम पूछते भी नहीं थे, हम पूछेंगे भी नहीं। <laughs> <laughs> सही बात है ना। तो इसमें भी मेरे को कोई खास सिग्निफिकेंस नहीं लगी कि proof of uniqueness of inverse हटाने की क्या सिग्निफिकेंस है, I don't know. क्या ही फर्क पड़ गया इससे बच्चे को, एक चार पांच लाइन का छोटा सा प्रूफ था, बस वो याद नहीं रखना पड़ेगा, इतना सा ही फर्क पड़ गया। बाकी जो माइंड से बोझ कम करने वाली बात थी कि चलो कोरोना है, टाइम वेस्ट हो गया, वैसा कुछ इसमें है नहीं। A B equals to zero में कुछ मुझे ऐसा खास लगा नहीं। हाँ, एलिमेंट्री रो कॉलम ट्रांसफॉर्मेशन अच्छा डिसीजन है। नेक्स्ट चीज, प्रॉपर्टीज ऑफ डिटर्मिनेंट्स। भाई ये इतना इंपॉर्टेंट टॉपिक था चैप्टर थ्री और फोर में से। आप मानकर चलो गाइस कि एवरी ईयर या every second year properties of determinants पर क्वेश्चन आता ही आता था, आता ही आता था, लेकिन अब ये हट गया। मैं जानता हूं कुछ बच्चों ने बहुत मेहनत करी होगी इस टॉपिक को सीखने में और खूब सारी प्रैक्टिस भी करी होगी, बट अनफॉर्चुनेटली स्कूल वाइज, उनके एग्जाम वाइज अब उनकी मेहनत काम की नहीं रही। बट ट्रस्ट मी गाइज, आपकी मेहनत बेकार नहीं जाएगी। जिन्होंने सीख लिया है फर्दर स्टडीज में आप इसकी हेल्प ले सकते हो। मोर ओवर ये सिलेबस से हट गया है, लेकिन अगर आपको इसको कहीं इसको कहीं पे यूज करने का मन करे तो ऑब्वियसली आप कर ही सकते हैं ना यार। कहीं पे सिंप्लीफाई करने की जरूरत पड़े तो कर ही सकते हैं ना, सिंप्लीफिकेशन में क्या प्रॉब्लम है, सिलेबस से हट गया है तो कोई बात नहीं, ठीक है। तो प्रॉपर्टीज ऑफ डिटर्मिनेंट्स, वैसे तो अगर मैं एक एवरेज बच्चे की बात करूं तो उसके भी माइंड से थोड़ा बोझ कम करा है इस पर्टिकुलर टॉपिक ने, प्रॉपर्टीज ऑफ डिटर्मिनेंट्स ने। First and this is the second topic properties of determinants, जिसने आपका थोड़ा सा बर्डन रिड्यूस किया है। यानी कि एक और दो, ये दो टॉपिक अभी तक के मेरे को फील हुए कि अच्छा है, चलो बर्डन रिलीज कर रहे हैं, ठीक है। नेक्स्ट चीज, Consistency, inconsistency and number of solutions of system of equations by examples. यानी कि अगर मैं बात करूं तो सिंपली ये वर्ड प्रॉब्लम्स की बात कर रहा है कि जो वर्ड प्रॉब्लम आती थी कंसिस्टेंसी या अनकंसिस्टेंसी चेक करने की या फिर नंबर ऑफ सॉल्यूशंस बताने की, सिंपली वो सॉल्यूशन को सॉल्व करने की नहीं, नंबर ऑफ सॉल्यूशंस बताने की, वो अब cbse ने डिलीट कर दिया है। यानी कि अगर आपसे इनकंसिस्टेंसी और कंसिस्टेंसी पूछेगा वो तो डायरेक्टली थ्री इक्वेशंस देकर पूछेगा, वो आपको कहानी नहीं सुनाएगा कि राम है four pencils and three pen, Shyam has three pencil and four pens, their cost is this, now calculate if the following the made system of equations are actually consistent और इनकंसिस्टेंट। इस तरह की कोई भी बात नहीं करी जाएगी, अब डायरेक्ट पूछा जाएगा अगर पूछा जाएगा। लेकिन ध्यान रखना कि इसमें से वो जो यूनिक वो जो आपका मैट्रिसेस एडजॉइंट निकालकर आप इनवर्स निकालकर गॉस जॉर्डन मेथड करते थे वो नहीं हटा है। यानी कि आपको सॉल्यूशंस निकालने के लिए, यूनिक सॉल्यूशन निकालने के लिए अभी भी पूछा जा सकता है। चलो अब इसका एनालिसिस करते हैं। अब ये सब हट गया तो इसका मतलब प्रोबेबिलिटी किस चीज की हो गई, पेपर में सिक्स मार्क्स में क्वेश्चन कहां से आ सकता है, भाई सिक्स मार्क्स में कहां से आता था? यहां से आता था, एलिमेंट्री रो कॉलम ट्रांसफॉर्मेशन से हट गया, प्रॉपर्टीज ऑफ डिटर्मिनेंट से आता था, हट गया। तो अब अगर ज्यादा मेजर मार्क्स में और मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक कोई बन जाता है इन दोनों के हटने के बाद, तो पता है वो कौन सा है? एक तो गॉस जॉर्डन मेथड से आप जो मैट्रिसेस फॉर्म करके सॉल्यूशन निकालते हैं इक्वेशंस का, वो मेथड, यानी कि जो वर्ड प्रॉब्लम्स होती थी ना सॉल्व करने के लिए, जितनी भी वर्ड प्रॉब्लम्स हैं अब उनकी पेपर में आने की प्रोबेबिलिटी बढ़ चुकी है। यानी कि सिक्स मार्क्स में आप एक्सपेक्ट कर सकते हो कि अगर मैट्रिसेस और डिटर्मिनेंट से कोई क्वेश्चन आना है तो वो आएगा, उसको तीन मैट्रिसेस वर्ड प्रॉब्लम देगा, उसमें तीन इक्वेशंस फॉर्म हो रही होगी, उनको सॉल्व करके एक्स वाई जेड की वैल्यू निकालने वाला। तो उन वर्ड प्रॉब्लम्स पे आपको ज्यादा ध्यान देना है। नोट कर लेना अपने नोटपैड में, जहां पर भी आप लिख रहे हैं अच्छे से नोट्स बना लो, काम की बात कर रहा हूं, आपके काम आएगी, ठीक है। ध्यान रखना, डिटेल एनालिसिस है, एक्सपीरियंस से बात कर रहा हूं गाइस, ठीक है। तो ध्यान रखना, रिलेशंस एंड फंक्शन से आपको सिक्स मार्क्स का इंपॉर्टेंट टॉपिक बता दिया। इनवर्स ट्रिग्नो से क्या पूछा जा सकता है, वही एंगल निकालना, प्रिंसिपल वैल्यू ब्रांच बता दिया। मैट्रिसेस एंड डिटर्मिनेंट से आपको बता चुका हूं मैं क्या पूछा जा सकता है, वो जब मैट्रिसेस की वर्ड प्रॉब्लम होती है सिक्स मार्क्स में। और एरिया ऑफ ट्रायंगल का टॉपिक भी अब आ सकता है। वैसे तो उसकी जो इंपॉर्टेंस थी वो कम थी जब तक प्रॉपर्टीज अवेलेबल थी, लेकिन हट गई है तो अब एरिया ऑफ ट्रायंगल भी वो फोर मार्क्स में पूछ सकता है, तो उस पर भी थोड़ा सा ध्यान देने की जरूरत है। चलिए जी नेक्स्ट बात करते हैं, अब आएगा मजा, कॉन्टिन्यूटी एंड डिफरेंशिएबिलिटी। कॉन्टिन्यूटी में नो चेंज, कॉन्टिन्यूटी में कुछ भी नहीं हटा। चलो ठीक है, सही बात है, कैलकुलस है यार, इंपॉर्टेंट होता है, कॉम्पिटिटिव में आना ही आना है, आगे बच्चे को पढ़ना ही पढ़ना है, हटाकर कोई फायदा नहीं। डिफरेंशिएशन में कुछ नहीं हटा, कुछ नहीं हटा, सिंपली हटे हैं Rolle's and Lagrange's mean value theorem and their geometric interpretation. जो बच्चे थ्योरम्स पढ़ चुके हैं उन्होंने फील करा होगा कि इनमें as such burden type feel किसी को नहीं हुआ होगा पढ़ने में। सिंपल सी थ्योरेटिकल सी ये दोनों की दोनों आपकी थ्योरम्स थी, इजी पोर्शन था, ऐसे ही हटाकर दिखाने के लिए यार यहाँ पर कर दिया गया है। मतलब मेरे पर्सनल ओपिनियन से मुझको फील नहीं हुआ कि Rolle's and Lagrange's mean value theorem हटने से कोई खास फर्क पड़ा होगा, because simple थी, इजी था। स्टिल अगर मैं दोबारा एवरेज बच्चे की तरफ से बात करूं तो उनको ये वाली पर्टिकुलर थ्योरम समझ नहीं आती थी, तो उनकी नज़र से ये थर्ड टॉपिक मैं काउंट करूंगा कि जिसमें उनको फायदा हुआ है, cbse के सिलेबस रिड्यूस करने से उनका बर्डन कम हुआ है। First topic this one, second this one and third this one. अब मेरा एक क्वेश्चन है गाइज आप लोगों से, आप मेरे को एक बात बताओ, डिफरेंशिएशन में कोई चेंज नहीं, डिफरेंशिएशन में कोई चेंज नहीं। अगर आपने चैप्टर फाइव की ncert खोलकर देखी हो तो डिफरेंशिएशन में एक एक्सरसाइज में सिर्फ differentiation of inverse trigonometric functions के क्वेश्चंस भरे हुए हैं।
सही बात है। Differentiation of inverse trigonometric functions के क्वेश्चंस भरे हुए हैं एक एक्सरसाइज में। अब आप मुझे एक बात बताओ, जब इन्होंने यहां पर लिख दिया कि डिफरेंशिएशन का कुछ भी नहीं हटा है, कुछ भी नहीं हटा है, तो इसका मतलब वो पूछने का राइट रखते हैं। वो क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए इन एलिमेंट्री प्रॉपर्टीज का आना जरूरी है। वो क्वेश्चंस जो डिफरेंशिएशन में इन्होंने यहां पर कहीं मेंशन नहीं करा कि उन पर्टिकुलर प्रॉपर्टीज पर बेस्ड अगर कोई डिफरेंशिएशन में क्वेश्चन बनता है तो वो हम नहीं पूछेंगे। सिंस यहां पर नहीं मेंशन है कहीं पर भी डिफरेंशिएशन में कोई चेंज, तो वो पूछने के हकदार है, cbse पूछ सकता है। लेकिन वो क्वेश्चंस इन प्रॉपर्टीज पर बेस्ड होते हैं, तो अल्टीमेटली ये प्रॉपर्टीज यहां से तो हट गई लेकिन यहां पर सिलेबस में है, तो इन प्रॉपर्टीज के लिए भी I feel बच्चों को बिफूल किया गया है। समझे आप? Because उसमें trigonometry by substitution, inverse trigonometry के जो फॉर्म्स होती थी वो वाले क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, तभी वो सॉल्व हो सकता है डिफरेंशिएशन का क्वेश्चन। लेकिन जब ये प्रॉपर्टीज हट गई है तो यहां पर भी तो लिखना चाहिए था ना, differentiation of inverse trigonometric functions is not in the syllabus, क्यों नहीं लिखा? जब बच्चे को यार यहां पर प्रॉपर्टीज ही नहीं सिखाई जा रही हैं तो यहां पर डिफरेंशिएशन का क्वेश्चन कैसे करेगा? तो इसका क्या मतलब हो गया गाइस कि आपको इनडायरेक्टली यहां का क्वेश्चन करने के लिए, डिफरेंशिएशन का क्वेश्चन करने के लिए अगर I T F पे आ जाता है, इन ये वाली प्रॉपर्टीज सीखनी पड़ेगी। इसका मतलब हो गया कि ये हटकर भी नहीं हटी। <laughs> इनवर्स हट गया लेकिन ऑन टू में सॉल्व करना पड़ेगा। एलिमेंट्री प्रॉपर्टीज हट गई लेकिन फिर यहां पर मेंशन नहीं है, मेरे को कहीं पर नहीं दिखा कि डिफरेंशिएशन में कोई चेंज है, क्योंकि डिफरेंशिएशन में कोई चेंज नहीं है तो वो इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक क्वेश्चंस भी आएंगे, वो क्वेश्चंस आएंगे तो उनको सॉल्व करने के लिए इन प्रॉपर्टीज की जरूरत है, वो हट गई है। तो फिर अब या तो cbse डिसाइड करे कि वो मेंशन कर दे या फिर अपने ही अच्छाई से इंसानियत के नाते वो क्वेश्चन ना पूछे। लेकिन एज अ स्टूडेंट तो यार आप डाउटफुल रहोगे ना, अगर पूछ लिया अगर पूछ लिया तो आप क्या कर सकते हो, उन्होंने कहां हटाया है डिफरेंशिएशन में इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक के क्वेश्चंस, तो पूछ तो सकता ही है ना। जब तक मेंशन ना हो तो आप कैसे कह सकते हो दो शायद ना पूछे, because उनको पता है हमने हटा दिया तो ना पूछे शायद, लेकिन still this point is doubtful, याद रखना ये कॉन्फ्लिक्ट बन सकती है चीज because mention नहीं है। ठीक है, अगली बात करेंगे गाइस ए ओ डी की, फर्स्ट बुक का लास्ट चैप्टर। क्या क्या हटा है? Rate of change of bodies, ठीक है, ये ठीक हटा है because इसमें कुछ खास वजन नहीं था और ये सीखने में थोड़ा बच्चा बर्डन फील करता था, हट गया, ठीक। अप्रोक्सीमेशंस हट गया है, अप्रोक्सीमेशंस भी कोई कंफ्यूजिंग सा ही टॉपिक कहूंगा मैं बच्चों के रेस्पेक्ट से, मेरे को तो बहुत ईजी लगता है दो, बट स्टूडेंट के रेस्पेक्ट से मैं कंफ्यूजिंग टॉपिक कहूंगा, तो ये टॉपिक भी हटना वर्थ है, ये टॉपिक भी हटना वर्थ है। तो फर्स्ट बुक में अगर कुछ ढंग का हटा है, अच्छा हाँ एक चीज तो छोड़ ही दी, अब डिफरेंशिएशन ऑफ कंपोजिट फंक्शंस भी आएगा भाई, चेन रूल पढ़ते हो ना, chain rule ultimately composite functions का ही तो डिफरेंशिएशन है। जब यहाँ पर कंपोजिट फंक्शंस ही नहीं पढ़े बच्चा, सिलेबस में नहीं है, तो मैं यहाँ पर उसको कैसे सिखाऊं चेन रूल? मैं बोलूंगा ये कंपोजिट फंक्शन एज्यूम करो, वो कहेगा वो तो आउट ऑफ सिलेबस था, पढ़ा ही नहीं। फंस गए ना टीचर, कैसे सिखाए? अब यही दिक्कत हो रही है यार, मेरा तो खुद माइंड खराब हो रहा है कि अब मैं यहाँ पर के लिए यहाँ पर सिखाऊं या यहाँ पर कह दूँ नहीं है और यहाँ पर फिर पढ़ाने लगूँ तो बच्चे कहेंगे यार ये तो गड़बड़ है। तो ये दो चीज़ें मेरे को थोड़ी सी कॉन्फ्लिक्टिंग लगी कि कॉम्पोजिट फंक्शन यहाँ हट गया, लेकिन differentiation of composite functions in syllabus है, चेन रूल समझाने के लिए कॉम्पोजिट फंक्शंस पता होना चाहिए, ठीक है। दूसरी बात यही मेरे को फील हुई कि एलिमेंट्री प्रॉपर्टीज यहाँ हट गई, लेकिन जो differentiation of inverse trigonometric function है उस पर कोई बात नहीं करी cbse ने, तो ये थोड़ा सा दिक्कत वाली बात है। चैप्टर फोर के इंपॉर्टेंट टॉपिक्स की बात करूँ तो कोई खास कुछ हटा नहीं है, तो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स वही हैं जो मैंने मेंशन करा है। कॉन्टिन्यूटी का कोई क्वेश्चन आ सकता है, डिफरेंशिएबिलिटी के चांसेस थोड़े कम होते हैं, और डिफरेंशिएशन का क्वेश्चन तो आएगा ही। Second order derivative six marks में इंपॉर्टेंट है, लिख लेना, ठीक है। ए और डी, ए और डी में ये दोनों टॉपिक हट गए हैं, तो अब अगर कोई क्वेश्चन सिक्स मार्क्स में ए और डी से आ सकता है, वो या तो कोई पॉलिनोमियल फंक्शन में इंटरवल्स पूछेगा, मोनोटोनिसिटी के इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग बताओ किस किस इंटरवल में है, या फिर सिंपली वर्ड प्रॉब्लम आने वाली है। वर्ड प्रॉब्लम की ज्यादा चांसेस हैं, मैक्सिमम मिनिमा की वर्ड प्रॉब्लम पूछी जाएगी ज्यादा मार्क्स में, इंपॉर्टेंट बच गई ये दो चीजें। वर्ड प्रॉब्लम खासकर मेंशन कर लो सिक्स मार्क्स में, नाइन्टी फाइव परसेंट लिख लो, भैया ने कहा है, राघव भैया ने कहा है नाइन्टी फाइव परसेंट चांसेस हैं वर्ड प्रॉब्लम आपके cbse बोर्ड एग्जामिनेशन में आने की। अगर बोर्ड के बाद कभी ये वीडियो देखोगे तो कमेंट करके जरूर बताना कि आया था या नहीं आया था, क्योंकि मेरे को फील हो रहा है कि उसके अब बहुत ज्यादा चांसेस बढ़ गए हैं, ठीक है guys. So this is all about part one. आप लोग देख ही पा रहे होंगे कि किस तरह से थोड़ा सा cbse ने लोचा करा है आप सबके साथ, थोड़ा सा, मतलब ज्यादा नहीं, थोड़ा सा, because ये थोड़े कंफ्यूजन अगर यहाँ cbse मेंशन कर देता कि इन पर बेस नहीं आएगा तो मैं कहता चलो ठीक है, बट यहाँ पर मिसिंग है, कुछ भी बात नहीं करी, तो ये थोड़ा सा पंगा है। चलिए अब बात करते हैं गाइस बुक टू की। बुक टू की बात करूंगा इसमें तो सबसे पहले बात आती है इंटीग्रल कैलकुलस की। इंटीग्रल कैलकुलस की बात आती है, उसमें इन्होंने क्या रिड्यूस किया है, उसमें इन्होंने रिड्यूस करी है दो फॉर्म्स। एक तो आपकी ये फॉर्म डिलीट करी है under root of a x square plus b x plus c d x, और एक ये फॉर्म डिलीट करी है a x plus b under root a x square plus b x plus c d x. तो इस केस में मैं कहूँगा कि चलिए ठीक है, बच्चे का थोड़ा सा बर्डन कम हो गया है इस पर्टिकुलर फॉर्म के डिलीट होने से, because कुछ बड़े बड़े बल्कि फॉर्मूलाज थे छः सात जो इस पर्टिकुलर फॉर्म से एसोसिएटेड थे, जो आपको याद करने पड़ते हैं अगर ये फॉर्म रहती, बट ये हट गई है तो नो प्रॉब्लम एट ऑल, बच्चों के हित में हटी है, ठीक है। लेकिन अगर कोई बच्चा कॉम्पिटिटिव की तैयारी करने वाला है अगेन, तो इसको छोड़ना पाप है, इंपॉर्टेंट मानी जाती है, तो यहाँ पर बच्चा फंस सकता है। अगर आप सिर्फ बोर्ड्स की तैयारी कर रहे हैं तो ये फॉर्म आप छोड़ रहे हैं, अच्छी बात है। लेकिन अगर आप कॉम्पिटिटिव भी देने वाले हैं कल को कोई कॉम्पिटिटिव एग्जाम, तो इसको अभी भी साथ साथ कर लो, कोई बात नहीं, आउट ऑफ सिलेबस भी है, फायदे में रहोगे। नेक्स्ट चीज जो हटी है वो है definite integral as a limit of sum, जो कि सिक्स मार्क्स में अक्सर पूछी जाती रहती थी, अक्सर सिक्स मार्क्स में पूछी जाती थी, बट अब ये हट गई है। तो मेरे को थोड़ा सा दुख हुआ ऑल्दो इसके हटने से, because ये एक ऐसी चीज़ होती थी गाइस जो प्रोसीजरल है, यानी कि इसमें कुछ खास दिमाग नहीं लगाना होता था, बट सिक्स मार्क्स बच्चे को ईजिली मिल जाते थे। लेकिन अब क्या सिनेरियो हो गया है कि ये हट गई है तो अब आएगी नहीं, तो इंटीग्रेशन का ही क्वेश्चन करना पड़ेगा सिक्स मार्क्स में अगर आएगा। उस केस में थोड़ी टफनेस बढ़ जाती है इसके हटने से, इंटीग्रेशन का क्वेश्चन आएगा तो तो ये थोड़ा सा मुझे सही नहीं लगा। ऑल्दो चलो वजन तो इसने भी घटाया ही है आप लोगों का, तो ये भी मैं एक तरह से cbse का सही डिसीजन मानूंगा, बट स्टूडेंट पर्सपेक्टिव से या टीचर पर्सपेक्टिव से मैं चाहता था कि इसी का क्वेश्चन पेपर में आए, because ये आता जाता है और ईजी होता है। तो चलो कोई बात नहीं, हट गई है तो ठीक है। नेक्स्ट चीज़ क्या हटी है, area of sorry application of integrals की बात करनी है, A O I. Application of integrals में एरिया बिटवीन टू कर्व्स वाला सीन हट गया, यानी कि इंटीग्रेशन की हेल्प से आप ऐसे वाला एरिया तो निकाल पाएंगे, लेकिन अगर आपको दो कर्व दे दी जाए कि ये है और ये है, और आपको कहा जाए कि इन दोनों के बीच का एरिया निकालो, एक ये है, तो आपको ये वाला एरिया निकालना है, तो इस तरह के कर्व्स वाला एरिया आपका एक्सक्लूड कर दिया गया है। दो ये कोई टफ पार्ट नहीं है, बट येस ये आपका बर्डन काफ़ी कम करेगा। एरिया बिटवीन टू कर्व्स हटने से एप्लीकेशन ऑफ इंटीग्रल्स चैप्टर बहुत ईजी हो गया है, बहुत आसान हो गया है पढ़ाना भी। ऑल्दो मैं तो कुछ छोड़ूंगा ही नहीं, ये सब एक्सक्लूडेड वाला पढ़ाऊंगा, because इस साल के लिए ही है ना यार, तो दिक्कत हो जाएगा। तो एरिया बिटवीन टू कर्व से आपका एप्लीकेशन ऑफ इंटीग्रल्स ईजी हो गया है, वर्थ है हटना। Definite integrals as a limit of sum worth है हटना, बल्कि तो है थोड़ा सा कैलकुलेटिव क्वेश्चन आता है बट ईजी होता है। एवरेज बच्चे की नज़र से अगर मैं बात करूंगा तो एप्लीकेशन ऑफ इंटीग्रल्स और इंटीग्रल कैलकुलस में जो कुछ हटा है वो वर्थ है, कोई दिक्कत नहीं। डिफरेंशियल इक्वेशन की बात करते हैं गाइस। पहली चीज हटी है formation of differential equation whose general solution is given. काफी ज्यादा कंफ्यूजिंग टॉपिक होता था, इसमें आपको कांस्टेंट साइड कर करके बार बार डिफरेंशिएट करना पड़ता था, काफी कंफ्यूजिंग टॉपिक होता था। बहुत अच्छा हुआ हट गया, बच्चों के हित में हटा है, बहुत अच्छी बात है।
ठीक है, बहुत बढ़िया हुआ। बाकी कोई ज़्यादा हार्ड भी नहीं होता था, बट हाँ कैलकुलेटिव था, बच्चा गलती करता था, ये सही हटा है। नेक्स्ट चीज़ पर आएंगे, dx by dy plus p x equals to q। ये एक फॉर्म होती है, इसको लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन बोलते हैं। जिन्होंने नहीं पढ़ा अभी सीखोगे आप लोग लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन। तो कोर्स में जो बच गई है वो बच गई है अब लीनियर में dy by d x plus p y equals to q। दो इसमें और इसमें बस ज़्यादा फर्क नहीं है, रेसिप्रोकल का फर्क है। अगर ये आती है तो ये भी बच्चा इजीली सीख सकता है, नया कोई कॉन्सेप्ट या बर्डन दिमाग पर नहीं पड़ने वाला। बट स्टिल अब लिस्ट तो बड़ी करनी थी, तो ये हटा ना हटा एक बराबर। स्टिल अब मैं दोबारा एवरेज बच्चे की बात करूंगा तो ये वाली टाइप बच्चा पकड़ नहीं पाता था, because इतना साफ सुथरा दिखता नहीं है ये फॉर्म बनता हुआ, गंदे गंदे फंक्शंस होते हैं। तो अब ये कंफ्यूजन ही दूर, वो सीधा डायरेक्टली रट सकता है कि अगर लीनियर इक्वेशन आएगी तो इस तरह से ही करनी है, इस तरह से ही बनानी है। तो ठीक है, सही भी है एक तरह से और गलत भी है, कुछ कह नहीं सकते। बट लिस्ट बनाने वाली बात कर दी है cbse ने, बस ये फालतू में हटा दिया, कोई मतलब नहीं है इसका। नेक्स्ट चीज पर आएंगे गाइज। अच्छा, इनमें फिर बचा क्या यहां से? अब जब हट गया है तो फिर मेन टॉपिक्स कौन से बचे भाई? Integration and A Y A में से इंपॉर्टेंट टॉपिक कोई बचता है आने लायक, तो क्या बचता है? डेफिनेट इंटीग्रेशन की प्रॉपर्टीज का क्वेश्चन सिक्स मार्क्स में पूछा जा सकता है। मिसलेनियस एक्सरसाइज का वेटेज अब आपका एक सौ दस परसेंट हो गया है, यानी कि मिसलेनियस से क्वेश्चन आने की प्रोबेबिलिटी बहुत ज्यादा हो गई है एग्जाम्पल से खासकर। तो ये बात भी नोट कर लेना, भैया ने कहा है इंटीग्रेशन में मिसलेनियस एक्सरसाइज में जो सेकंड बुक है उसका फर्स्ट चैप्टर की मिसलेनियस के एग्जाम्पल्स ध्यान से करने हैं और मिसलेनियस एक्सरसाइज बहुत ही अच्छे से करनी है। एरिया अंडर the curve बहुत ईजी हो गया है, सिंगल कर्व वाला आएगा, बहुत ईजी है, जब पढ़ाऊंगा तो कोई भी क्वेश्चन आपका अटकेगा नहीं, इसमें कोई टेंशन नहीं। डिफरेंशियल इक्वेशन से इसका वेटेज अभी भी ज़्यादा रहेगा, ये ज़्यादा पूछा जाता है सिक्स मार्क्स में, ये आ सकता है, या फिर आपका वेरिएबल सेपरेबल फॉर्म पूछी जा सकती है। अभी आपने पढ़ा नहीं होगा तो ज़्यादा बात नहीं करूंगा इस बारे में मैं, ठीक है। Vectors and three D, vectors and three D में क्या हट गया है गाइस? वेक्टर से आता है स्केलर ट्रिपल प्रोडक्ट। थोड़ा सा कंफ्यूजिंग टॉपिक था बच्चों के लिए, तो ये मैं मानूंगा कि वर्थ है। चलो I am sorry, ये वर्थ है बच्चों आप लोगों के लिए, because ये कोई ज़्यादा आगे यूज नहीं होता है, कॉम्पिटिटिव में दो पूछ लिया जाता है, बट स्टिल थोड़ा वजन कम है इसका, तो ये हट गया है तो अच्छी बात है बच्चों के लिए। वैसे तो ये लास्ट में सप्लीमेंट्री में दी गई हैं चीज़ें, ठीक है, तो सही हट गया। ये भी सप्लीमेंट्री में दी गई है, सॉरी ये वाली फॉर्म भी सप्लीमेंट्री में दी गई है लास्ट में। अच्छा है हट गया है, ये भी बच्चों के हित में हटा है, थोड़ा सा आपका वेटेज जो है, वजन है जो आपका बर्डन कम करेगा। नेक्स्ट चीज थ्री डी से हटा है भाई, finding angles between two lines, between two planes and a line and a plane. List out करने वाली बात है, एंगल्स निकालना आपको वेक्टर्स में ही सिखा दिया जाता है under the dot product heading.
यानी कि ये वाला टॉपिक सिर्फ लिस्ट बनाने के लिए लिखा गया है, हटा वटा कुछ नहीं है। बस नाम से नहीं पूछा जाएगा कि स्ट्रेट लाइन के बीच में निकालो या फिर प्लेन्स के बीच में निकालो, लेकिन आपको वो जनरल दो वेक्टर देकर आपको बीच का एंगल पूछ सकता है, और वो दोनों जनरल वेक्टर्स कुछ भी हो सकते हैं, वो प्लेन की इक्वेशन हो क्या पता, लेकिन आपको नहीं पता होगा। एंगल निकालने का प्रोसीजर आपको पहले ही सिखा दिया गया वेक्टर में, और फिर थ्री डी से हटाने के नाम पर हटा दिया गया। I don't know क्या कहना चाहता है cbse, ये हटा ना हटा एक बराबर। लीनियर प्रोग्रामिंग की बात करूंगा गाइस मैं, थ्री डी से इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, अभी थ्री डी करेंगे तो तब बात करूंगा। लीनियर प्रोग्रामिंग की बात करूंगा तो बढ़िया चीज हट गई है। लीनियर प्रोग्रामिंग अब ईजीएस्ट हो गया है। Mathematical formation of linear programming problems अब हट चुका है, यानी कि जो बड़े बड़े पैराग्राफ वाले प्रॉब्लम्स आते थे, चार चार पांच पांच लाइंस वाले क्वेश्चंस आते थे, उसको आपको पढ़ना पड़ता था, मैथमेटिकल सिंप्लीफिकेशन करनी पड़ती थी, फिर क्वेश्चन आप सॉल्व करते थे। लेकिन इस बार cbse ने एक अच्छा काम किया है लीनियर प्रोग्रामिंग में कि मैथमेटिकल फॉर्मुलेशन हटा दी है, यानी कि आपको डायरेक्टली इक्वेशंस दी जाएगी, कहानी नहीं सुनाई जाएगी, आपसे इक्वेशंस पुट आउट आपसे बाहर नहीं निकलवाएंगे कि आप मैथ्स की कहानी पढ़ो और फिर मैथमेटिकल फॉर्मुलेशन करो। डायरेक्टली आपको इक्वेशन दी जाएगी, आप उस पर एल पी पी लगाकर मैक्सिमम मिनिमम निकालें, ऐसा cbse चाहता है और ये आपके हित में है। लीनियर प्रोग्रामिंग में से सिक्स मार्क्स का क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट आएगा, और आपको बता रहा हूं मैं जो फर्स्ट एक्सरसाइज है लीनियर प्रोग्रामिंग की उससे आएगा, जिसमें डायरेक्ट डायरेक्ट आपकी मैथ्स की प्रॉब्लम्स दी हुई है ना, कि तीन इक्वेशंस दी हुई हैं, two x plus three y plus this, two x plus three y plus this, five x plus four y plus this and so on, ऐसे तीन इक्वेशन दी हुई है और उन तीन में आपसे मैक्सिमम मिनिमम पूछ रहा है कहाँ पर होगी, उस तरह का सीन पूछा जाएगा, तीन या दो इक्वेशन जो भी होगी, तो वो आप बहुत ईजिली कर लेंगे और उससे क्वेश्चन आना है। दूसरी एक अच्छा काम करा है, अनबाउंडेड केसेस हटा दिए गए हैं। लीनियर प्रोग्रामिंग प्रॉब्लम्स वैसे तो आपने अभी पढ़ा नहीं है, जब आप पढ़ेंगे तो एक एम्बिगियस केस आता था, इसमें क्या था कि थोड़ा सा ना बच्चा कंफ्यूज हो जाता था, ये सिनेरियो थोड़ा गलत हो जाता था। तो इस सिनेरियो को हटने के साथ साथ, ओहो हमारा सिलेबस गिर गया, इसको उठा लिया जाए। हाँ जी, तो अनबाउंडेड केस की बात कर रहे थे, ये सिनेरियो थोड़ा बच्चों को कंफ्यूज करता था, cbse ने ये सिनेरियो ही हटा दिया है। इस सिनेरियो के केस में जो क्वेश्चन सॉल्व करने का तरीका होता था वो बदल जाता था, लेकिन ये सिनेरियो गया तो वो तरीका सीखने की कोई जरूरत ही नहीं है। लीनियर प्रोग्रामिंग प्रॉब्लम से सिक्स मार्क्स पक्के करने का पक्का इलाज cbse ने कर दिया है। यहाँ से हर बच्चे का सिक्स मार्क्स आने चाहिए। अगर बच्चा अब भी गलत कर रहा है तो उसने ढंग से पढ़ाई नहीं करी। यहाँ से cbse चाहता है कि बच्चा सिक्स मार्क्स बाहरों बाहर उठाए, इतना इजी कर दिया है चैप्टर। लास्ट चैप्टर की बात करेंगे क्लास ट्वेल्थ के गाइस, वो क्या है, प्रोबेबिलिटी, प्रोबेबिलिटी से तो कुछ खास हटने लायक नहीं हटा है। Mean and variance of random variables हट गया है, कोई खास चीज़ नहीं थी वैसे तो ये मीन एंड वेरिएंस, बट हट गया है तो ठीक है। दो फॉर्मूला थे, याद रख सकते थे तो हो जाता था, अब हट गया है तो ठीक है, ये एक अच्छा स्टेप है। बाइनोमियल प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन थोड़ा सा दिमाग मांगता था, थोड़ा सा आपको उसमें सोचना पड़ता था, परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन के जो आपके कॉम्बिनेटोरियल्स होते थे उसका यूज होता था, वो हट गया है cbse से, तो ये एक अच्छी चीज़ है। ये भी मैं चाहूँगा कहना कि ये आपके हित में है, प्रोबेबिलिटी से हटा हुआ पोर्शन भी आपके लिए अच्छा ही है। So this is all my analysis about class twelfth guys. वैसे तो देखा जाए तो यार मैंने आपको बताया ही था कि क्लास ट्वेल्थ का जितना भी पोर्शन है सब इंपॉर्टेंट पोर्शन है, तो cbse ने थोड़ा ट्रिक करने की कोशिश की है, इधर से नहीं हटाया उधर डाल दिया, उधर से हटाकर इधर डाल दिया, कहीं ना कहीं उसने शफलिंग करके एक तरह से कहा जाए तो हम लोगों का थोड़ा सा बन गया है, because कहीं ना कहीं टॉपिक जैसे वेक्टर्स में पढ़ा दिया एंगल्स लेकिन थ्री डी में हटा दिया, इनवर्स ट्रिग्नोमेट्री से फॉर्मूला हटा दिया लेकिन डिफरेंशिएशन में कहीं मेंशन नहीं है कि इनवर्स ट्रिग्नोमेट्री के क्वेश्चंस नहीं आएंगे। तो ये कुछ पॉइंट्स हैं जो मेरे को ठीक नहीं लगे। ऑल्दो ओवरऑल देखा जाए तो आप लोगों का बर्डन भी थोड़ा सा cbse ने कम करा ही है गाइस, तो बिल्कुल ठीक है वैसे डिसीजन cbse का। बट अगर थर्टी परसेंट की बात करूं तो पूरा थर्टी परसेंट सिलेबस जायज़ नहीं है कहना कि हट गया है, because चीज़ें इंटरलिंक्ड हैं जो उस पर कोई बात नहीं करी है, इंटरलिंक्ड की वजह से हमें ना चाहकर भी उनको पढ़ना पड़ेगा। So this is all my conclusion about class twelfth guys. Important topics की बात की है और ओवरऑल अगर मैं आपसे बात करूं तो इन सब के हटने से आपका cbse board exam थोड़ा सा रिलेटिवली ईजियर जाने वाला है। प्रीवियस जो आते थे उनसे कुछ इजी हो जाएगा, because कुछ टिपिकल और गलती होने वाले topics ऑलरेडी cbse ने हटा दिए हैं। तो ओवरऑल आप लोगों के लिए बहुत अच्छी न्यूज़ कहूँगा मैं कि आप लोगों के लिए अच्छा हो गया है बोर्ड के स्टूडेंट्स के लिए जिन्होंने आ, जिनको डाउट था कि यार क्या होगा क्या नहीं, तो अब पेपर ईजी आने वाला है, हंड्रेड मार्क्स स्कोर करने और ज़्यादा ईजी होंगे। इस चैनल के साथ गाइस ट्यून्ड रहें ताकि हम आगे भी इसी तरह से इसी फ्लो में इनको ध्यान रखते हुए स्ट्रेटजी वाइज अपना ढंग से स्ट्रेटजी बनाकर तब बढ़िया से फोड़ें पेपर, ठीक है। So this is all about class twelfth. अब बात करने वाला हूं मैं जल्दी जल्दी से क्लास इलेवेंथ की। अगर मैं क्लास इलेवेंथ की बात करूं तो मैं डायरेक्टली रीड करने वाला हूं गाइस, because इसमें मेरे को बताने के लिए कम है, आप लोगों से बात करना ज़रूरी है इलेवेंथ वालों से। ट्वेल्थ का बोर्ड का मैटर होता है तो थोड़ा मैंने ज़्यादा ज़्यादा इलेबोरेट करके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन वाइज बताया, लेकिन इलेवेंथ में इंपॉर्टेंट जैसा कुछ नहीं होता। स्कूल बनाता है पेपर तो स्कूल के हाल में होता है, वो क्या देना चाहे दे सकता है। जनरल ट्रेंड्स की बात नहीं करेंगे, डायरेक्टली बात करेंगे। अच्छा यार इलेवेंथ वालों आपसे एक बात कहनी है, आपसे बात करनी है कि cbse ने सिर्फ this particular year के लिए सिलेबस रिड्यूस कर दिया। नेक्स्ट ईयर आप ट्वेल्थ में आ जाएंगे, इन पर्टिकुलर टॉपिक्स में से कुछ ऐसे टॉपिक्स भी हैं जो ट्वेल्थ में यूज होते हैं, तो वो आप कैसे करेंगे, इसका क्वेश्चन तो आप ही cbse से करिए, मैं तो नहीं बता पाऊंगा, because मेरे को कुछ टॉपिक्स दिख रहे हैं जो ट्वेल्थ क्लास में भी यूज होते हैं लेकिन cbse ने हटा दिए, कम है लेकिन है। तो देखते हैं फिर अब जैसे भी होगा। फिलहाल बात करने जा रहे हैं हम चैप्टर वन सेट्स की। सेट्स में जो रिमूव कर दिया गया है गाइज, वो रिमूव कर दिया गया है difference of sets and complement of a set. Properties of complement भी रिमूव कर दी गई हैं, तो ये भी कोई खास यूज नहीं होता था ऑल्दो इलेवंथ में भी, बट मानना मेरा ये है कि सेट्स में कुछ रिमूव नहीं करना चाहिए था because ये कॉन्सेप्चुअल चीज़ है, सेट्स आनी चाहिए। अब रिमूव कर दिया गया है, छोड़ सकते हैं, छोड़ने को वैसे कुछ है नहीं, आप लोग पढ़ चुके होंगे, मुझे पता है। Relations and functions up to R cross R cross R, मतलब कि थ्री डी वाला एस्पेक्ट बंद कर दिया है, यानी कि पहले तो कार्टेशियन प्रोडक्ट आता था तो टू वन वन टू इस तरह से करते थे ना, ये निकाल सकते थे। मैंने आपको एक R cross R cross R वाला भी कराया था, जिसमें हमने थ्री जो थे आपके कार्टेशियन प्रोडक्ट निकाले थे, थ्री बार क्रॉस, तो उसमें कोई नई चीज़ तो नहीं थी, पहले दो को सॉल्व कर लो फिर तीसरे के साथ कर दो, सिंपल सा था वो। भाई इन्होंने नाम के लिए हटा दिया है, तो इससे कोई खास फर्क नहीं पड़ा, आपके सर से वेटेज कम नहीं हुआ। दूसरी चीज़ इन्होंने हटाई है sum difference product and quotient of functions. ओहो, जैसे नंबर्स ऐड करते थे वैसे दोनों फंक्शंस को ऐड माइनस मल्टीप्लाई डिवाइड कर दो, ना के बराबर। मैंने पांच मिनट में निपटाया था आपको पढ़ाते हुए, मैंने बताया था कुछ है नहीं इसमें, हटा दिया जी। तो इससे कंक्लूजन निकलता है कि रिलेशंस एंड फंक्शंस में हटाने के नाम पर कुछ नहीं हटाया, हटाने के नाम पर कुछ नहीं हटाया, और सेट्स में जो हटाया वो हटाना नहीं चाहिए था। तो फिलहाल इलेवेंथ क्लास की मेरे को बात थोड़ी ठीक नहीं लगी cbse की। ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस में से हटा दिया गया है general solutions of trigonometric equations of the type sin y equals to sin a, cos y equals to cos a and tan y equals to tan a. Twelfth class में बेटा यूज होगा ये, इस साल तो आप निकल जाओगे, अगले साल ट्वेल्थ में आओगे, बोर्ड्स का प्रेशर सर पर, cbse कहेगा कोरोना तो नहीं है बेटा, बुक तो पूरी आएगी, तो क्वेश्चन कौन करेगा ये वाले जिसपे ट्रिग्नोमेट्री का ये वाली पर्टिकुलर टाइप सॉल्व करने की जरूरत है। तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा गाइस कि आपको ट्रिग्नोमेट्री में जो डिलीटेड है वो छोड़ना नहीं है, अपने लेवल पर कर जरूर लेना, ट्वेल्थ में काम आता है। नहीं यकीन तो ट्वेल्थ वाले बच्चों से पूछ लो। नेक्स्ट चीज इन्होंने क्या हटाई है, principle of mathematical induction, delete full chapter. Class twelfth chapter three miscellaneous exercise mathematical induction के चार क्वेश्चन ncert ने ऑलरेडी मेंशन किए हुए हैं।
और वो करने के लिए आपको इलेवेंथ का इंडक्शन आना चाहिए। I don't know किस बेसिस पे cbse ने इसको हटा दिया, ऑल्दो क्या पता cbse चाहता हो, क्योंकि ये इजी टॉपिक है, प्रोसीजरल टॉपिक है, तो cbse चाहता होगा कि आप ट्वेल्थ में ही सीख लेना, कोई दिक्कत नहीं है। तो उस बेसिस पे तो अगर मैं cbse को सही कहूँगा, लेकिन अगर cbse सोच रहा है कि यार बस ठीक है फिलहाल इनका बर्डन कम कर दो, ट्वेल्थ में ये खुद निपटेंगे, तो ये गलत बात होगी। इंडक्शन के मैट्रिसेस चैप्टर में पूछे जाते हैं क्वेश्चन, जो chapter class twelve chapter three है। कॉम्प्लेक्स नंबर से दो टॉपिक हटाए हैं गाइस, पोलर रिप्रेजेंटेशन और स्क्वायर रूट सही हटाए हैं, कहीं यूज नहीं होंगे, अच्छी बात है, आपका वजन थोड़ा कम कर देंगे। लीनियर इनइक्वालिटीज में कोई चेंज नहीं, कर भी नहीं सकते, लीनियर इनइक्वालिटीज तो बेसिक्स है मैथ्स के, वो तो आने ही चाहिए, इसलिए नहीं हटाए। परमुटेशन एंड कॉम्बिनेशन में guys derivation of formula for P N R और एन पी आर और एन सी आर हटा दिया गया है। डेरिवेशन वैसे कोई ज़्यादा इंपॉर्टेंट था भी नहीं, हटा दिया ना हटाया एक ही बात है, वैसे आपको मेहनत करनी पड़ती रटने के लिए, बट इन्होंने हटा दिया, बहुत अच्छा करा। Binomial theorem delete full chapter. Binomial theorem although twelfth में तो यूज नहीं होता है और इलेवंथ में भी बल्कि सा चैप्टर था, राइट डिसीजन है कि आप लोगों के लिए हटा दिया। अगर आप कॉम्पिटेटिव देते हैं तो कॉम्पिटेटिव के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट चैप्टर है, आपको निभाना पड़ेगा, because मैं क्या ही कहूँ, सही बात है ना, मैं क्या ही कह सकता हूँ बताओ। अब दोनों ही सिचुएशंस ऐसे अपोजिट हो गई हैं, तो तब पढ़ लेना आप लोग, कोई दिक्कत नहीं है। वैसे राइट now आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है, ईजी चैप्टर है, थोड़ा टिपिकल होता है बट ईजी होता है। चैनल पर ऑलरेडी अपलोडेड है, कभी जरूरत पड़े तो बेफिक्र होकर कभी भी पढ़ सकते हो। सीक्वेंस एंड सीरीज से स्पेशल सम्स हटा दिए हैं, sigma k, sigma k square, sigma k cube. जो ये ट्वेल्थ क्लास का ये लिखा हुआ है ना लिमिट ऑफ सम, जो इस साल के लिए हटाया है, इसमें पूरा यूज होता है। इस साल के लिए तो ये हटा दिया है, अगले साल तो ये आएगा, ये आएगा तो आपको ये भी आना चाहिए, लेकिन इस साल ये हटा दिया। तो ये भी देखो लोचा है, cbse ने थोड़ा इनजस्टिस में कह सकता हूँ किया है इस चीज़ में कि ये हटा दिया, because ये उनको पता है अगले साल तो ये पूछा जाएगा, तो फिर सिखाना चाहिए था, गलत बात। स्ट्रेट लाइंस और कॉनिक सेक्शंस ऑल दो बच्चों आप लोगों ने पढ़ा नहीं होगा, बट मैंने पढ़े हैं टॉपिक, आप जब पढ़ेंगे अभी आप समझ भी नहीं पाएंगे क्या बोल रहा हूँ मैं, लेकिन ये सही हटे हैं, कोई ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक्स नहीं है, अनइम्पॉर्टेंट टॉपिक्स थे, सिर खपाई वाले टॉपिक्स थे, हटा दिए, अच्छा हुआ। थ्री डी से कुछ नहीं हटाया गया है, because three D में एग्जिस्ट, ट्वेल्थ में थ्री डी एग्जिस्ट करता है पूरा का पूरा, तो कोई मतलब नहीं है बेस खराब करके फिर हाई लेवल में भी उड़ा दे बच्चे को, तो यहाँ पर cbse ने थोड़ी अकल लगाई, सही करा, दिमाग लगाया। लिमिट्स एंड डेरिवेटिव्स पूरा का पूरा ट्वेल्थ में तो कैलकुलस है फोर्टी फोर मार्क्स का, इसलिए बेस आपका खराब ना करते हुए लिमिट्स एंड डेरिवेटिव्स में no change at all, another good thing for C B S E, ठीक है, गुड थिंग फॉर cbse, बच्चों के लिए अच्छा करा cbse ने। मैथमेटिकल रीजनिंग पूरा हटा दिया गया है, बहुत बोरिंग चैप्टर था, अच्छा हुआ।
लास्ट के चैप्टर्स की बात करें गाइस, स्टैटिस्टिक्स और प्रोबेबिलिटी की, analysis of frequency distribution with equal means but different variances बिल्कुल ठीक हटा है, बट प्रोबेबिलिटी का जो टॉपिक हटा है ना, axiomatic probability, connections with other theories of earlier classes, भाई ये पूरी सेट थ्योरी पे बेस्ड प्रोबेबिलिटी थी, इंपॉर्टेंट थी, बट इन्होंने हटा दी। यानी कि अब जो सेट से बेस्ड क्वेश्चन थे ना प्रोबेबिलिटी के, वो आपको नहीं पूछे जाएंगे। जब आप पढ़ेंगे तो समझेंगे, अभी इस पर कोई बात करने का फायदा नहीं है। तो this is all about this guys, इस वीडियो के लिए इतना ही। इलेवेंथ क्लास वालों को ज़्यादा टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। कुछ पर्टिकुलर टॉपिक्स हैं जो cbse ने हटा दिए हैं, जो नहीं हटने चाहिए थे, कुछ ही हैं वो, बाकी सारी चीज़ें आप लोगों के लिए जस्टिस हुआ है आप सबके साथ, और जो हटा है सही हटा है, तो आप लोग टेंशन मत ले। ट्वेल्थ क्लास का मैंने आपको बता ही दिया कहाँ पर नुकसान और कहाँ पर फायदा है। I hope ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव रहा होगा, ठीक है गाइस। तो चलिए इस वीडियो को यहीं पर खत्म करते हैं। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना और सब तक है आपको शेयर करना है और पहुंचा देना है, हर फोन में आपको पहुंचाना है ये वीडियो, और सब तक ये पहुंचानी है इन्फॉर्मेशन की क्या इंपॉर्टेंट है क्या नहीं, हर बच्चे का राइट है कि वो चीज़ें को जाने। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में गाइस, कुछ और अच्छी बात करेंगे। तब तक अपना प्यार बनाए रखें guys. Good bye and take.